आजकल आपने ऐसे कई दोस्तों मंदिरों के बारे में सुना होगा जिसके बारे में मान्यताएँ प्रचलित है कि वहाँ साक्षात भगवान का वास होता है। लेकिन क्या आपने कभी ये सुना है कि भगवान का बसेरा किसी तालाब या झील में भी हो सकता है? जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अब इतना तो सब जानते ही हैं कि भगवान विष्णु का निवास क्षीर सागर में है और ये शेषनाग पर निवास करते हैं। लेकिन कलयुग में भी भगवान आज एक तालाब में निवास करते हैं, इस बात पर शायद ही किसी का यकीन होगा। तो चलिए आज हम आपको विस्तार से एक ऐसी जगह के बारे में बताते हैं जहां एक तालाब में श्री हरि दर्शन देते हैं। बता दें कि इस जगह की प्रसिद्धि देश भर में फैली हुई है। भारत देश में तो ऐसे बहुत से मंदिर हैं जिनकी सुंदरता हमें उनकी तरह आकर्षित करती है, लेकिन आज हम भारत नहीं बल्कि नेपाल के काठमांडू से लगभग 10 किलोमीटर दूर स्थित एक मंदिर के बारे में आपको बता रहे हैं। बता दें कि यह मंदिर जो है नेपाल के शिवपुरी में स्थित है, जो भगवान विष्णु को समर्पित है और इसे बूढ़ा नीलकंठ मंदिर के नाम से जाना जा, जा, जाना जाता है। कहा जाता है कि यह मंदिर यहाँ का सबसे भव्य, सुंदर और बहुत बड़ा मंदिर है। यहाँ मंदिर में विष्णु जी की सोती हुई प्रतिमा विराजित है। जहाँ मंदिर में भगवान विष्णु प्रत्यक्ष मूर्ति के रूप में विराजमान है, तो वहाँ भोलेनाथ पानी में अप्रत्यक्ष रूप से विराजित है। माना जाता है कि बूढ़ा नीलकंठ मंदिर का पानी गोसाई कुंड में उत्पन्न हुआ था। लोगों का मानना है कि अगस्त में होने वाले वार्षिक शिव उत्सव के दौरान झील के पानी के नीचे शिव की एक छवि देखने को मिलती है। भगवान विष्णु जिन्हें संपूर्ण सृष्टि का रचयिता व पालनहार माना जाता है, जो क्षीर सागर में शेषनाग पर वास करते हैं और जिनके बिना इस सृष्टि की कल्पना भी संभव नहीं है। ये मंदिर विशेषकर अपनी कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध है और यहाँ भगवान विष्णु की शयन मुद्रा में प्रतिमा विराजित है। बूढ़ा नीलकंठ मंदिर की विशेषता दोस्तों, यहाँ पे भगवान विष्णु की यह प्रतिमा अपने आप में ही अद्भुत है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान विष्णु की यह विशाल मूर्ति एक ही पत्थर से तराशी गई है, जिसकी ऊंचाई करीब पाँच मीटर और जिस तालाब के मध्य स्थित है उसकी लंबाई तेरह मीटर, मीटर है। इस मूर्ति में भगवान विष्णु शेषनाग की शैया पर लेटे हुए हैं और हाथों में सुदर्शन चक्र, शंख, गदा और कमल का फूल लिए हुए हैं, जो उनके अलग अलग दिव्य गुणों को दर्शाता है। बूढ़ा नीलकंठ मंदिर में जो भगवान विष्णु के साथ साथ भगवान शिव को भी ये मंदिर समर्पित है। जिस तरह नाम से स्पष्ट है, बूढ़ा नीलकंठ अर्थात जिसका गला नीला हो। पुराणों में भगवान शिव को नीलकंठ कहा गया है। यहाँ अप्रत्यक्ष रूप से विराजमान है। कहा जाता है कि साल में एक बार लगने वाले मेले में भगवान विष्णु की प्रतिमा के ठीक नीचे भगवान शिव की एक छवि देखने को मिलती है।
बूढ़ा नीलकंठ मंदिर के पीछे की पौराणिक कथा इस प्रकार है दोस्तों कि पुराणों के अनुसार अमृत पान, पाने की लालसा में जब देवता और असुरों ने समुद्र मंथन किया तो उनमें से अच्छी चीज़ों के साथ साथ विशाल विशाल मात्र, मात्रा में विष भी निकली, निकला, जिससे संपूर्ण सृष्टि का विनाश हो सकता था। सृष्टि को इस विनाश से बचाने के लिए भगवान शिव जी ने इस विष को अपने कंठ में ले लिया, जिससे उनका कंठ नीला पड़ गया और तभी से उन्हें नीलकंठ कहा जाने लगा। जब विष के दुष्प्रभावों के कारण उनका कंठ जलने लगा तो वो नेपाल के काठमांडू में अपने त्रिशूल के प्रहार से एक झील का निर्माण उन्होंने किया और इसी जल से उन्होंने अपने कंठ की पीड़ा को शांत किया। इस झील को गोसाई कुंड के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर हर वर्ष कार्तिक मास की एकादशी को विशाल मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें हज़ारों लाखों की संख्या में श्रद्धालु उपस्थित होकर भगवान विष्णु के इस अद्भुत प्रतिमा के दर्शन करते हैं। बुद्ध नीलकंठ मंदिर नेपाल के बुद्धा नीलकंठ में स्थित है। बूढ़ा नीलकंठ मंदिर नेपाली लोग का एक मंदिर है और ये भगवान महाविष्णु को समर्पित एक हिंदू खुला मंदिर है। बुद्ध नीलकंठ मंदिर को नारायण थन मंदिर के रूप में भी जाना जाता है और इसकी पहचान भगवान महाविष्णु की एक बड़ी लेटी हुई मूर्ति से की जाती है। इसका अगर हम देखें धार्मिक महत्व तो कुछ लोग बुद्ध नीलकंठ के नाम को गौतम बुद्ध के साथ जोड़ते हैं, क्योंकि इसका उच्चारण काफ़ी मिलता जुलता है, लेकिन यह सही तथ्य नहीं है। हालाँकि मंदिर का नाम बुद्ध नीलकंठ है, इसका नाम बुद्ध से नहीं आया है। इसके बजाय बुद्ध नीलकंठ का एक संस्कृत मूल है, जिसका अर्थ है ओल्ड ब्लू थ्रोट। भगवान शिव की एक उपाधि जो भगवान द्वारा दुनिया को बचाने के लिए जहर पीने के बाद देवताओं द्वारा दी गई थी। प्रतिमा भगवान विष्णु का प्रतीक है, जिन्हें ब्रह्मा और शिव के साथ त्रिमूर्ति में में से एक माना जाता है। हिंदू धर्म ग्रंथ भागवत पुराण, विष्णु पुराण और महाकाव्य रामायण और महाभारत समुद्र मंथन का उल्लेख करते हैं, जो सीधे गोसाई कुंड की उत्पत्ति से संबंधित है। किंवदंती के अनुसार बुद्धा नीलकंठ मंदिर में तालाब का पानी देने वाला झरना गोसाई कुंडा से जुड़ा है, जो इसे भगवान शिव के जल स्रोत से सीधा संबंध बताता है। यही कारण है कि इसका नाम भगवान शिव को समर्पित है। भले ही मूर्ति भगवान विष्णु को समर्पित है, क्योंकि जिस पानी के तालाब पर मूर्ति है, उसका स्रोत गोसाई कुंडा है। भगवान शिव को समर्पित है, जो उनके जहर पीने और उन्हें उसे अपने गले में जमा करने के परिणाम था, जिसके परिणाम स्वरूप उनका गला नीला हो गया था।
इस मंदिर को हिंदुओं के लिए एक पवित्र स्थान माना जाता है, लेकिन बौद्धों जो मूर्ति को बुद्ध मानते हैं द्वारा समान रूप से सम्मानित किया जाता है। इसे धार्मिक स्त्रोत का प्रतीक माना जाता है जो प्राचीन काल से ही इसमें, इस क्षेत्र में मौजूद है। बुद्ध नीलकंठ मंदिर काठमांडू घाटी के उत्तरी छोर पर शिवपुरी पहाड़ी के नीचे स्थित है। ये काठमांडू ज़िले के बुद्ध नीलकंठ नगर पालिका में स्थित है। इसका पता गोल्ड फुटार मेन रोड बुद्ध नीलकंठा 44,600 है। बुद्ध नीलकंठ मंदिर त्रिभुवन हवाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से लगभग 10 किलोमीटर और थमेल से लगभग 9 किलोमीटर की दूरी पर है। इसकी विशेषता अगर देखी जाए तो मुख्य प्रतिमा को एक ही ब्लॉक काले बेसाल्ट पत्थर पर उकेरा गया है। प्रतिमा जो है वो पाँच मीटर लंबी लगभग 16.4 फीट है और पानी के ऐसे धसे हुए पुल के बीच में स्थित है जो 13 मीटर यानी कि 42.65 फीट लंबा है। उन्होंने अपने चार हाथों में सुदर्शन चक्र, क्लब, एक शंख और एक मणि धारण की हुई है। वह कई कीर्ति मुख छवियों के साथ उत्कृष्ट एक मुकुट से संबोधित है, जिसे अक्सर चांदी के मुकुट द्वारा ओवरलैप करते देखा जा सकता है। ये प्रतिमा 1400 वर्ष से अधिक पुरानी बताई जाती है। मंदिर की बुद्धा नीलकंठ की मुख्य मूर्ति को नेपाल में सबसे बड़ा पत्थर की नक्काशी माना जाता है। यहाँ पे जो बुद्ध नीलकंठ मंदिर वह स्थान बन गया है जहाँ हर साल कार्तिक यानी कि अक्टूबर से नवंबर के महीने में हिंदू महीने के ग्यारहवें दिन हरिबंदनी एकादशी मेले में हज़ारों तीर्थयात्री यहाँ आते हैं। भगवान विष्णु को उनकी लंबी नींद से जगाने के लिए एक विशेष अनुष्ठान रखा जाता है। बूढ़ा नीलकंठ मंदिर नेपाली लोग का एक मंदिर है और ये भगवान महाविष्णु को समर्पित एक हिंदू खुला मंदिर है। बुद्ध नीलकंठ मंदिर को नारायण थन मंदिर के रूप में भी जाना जाता है और इसकी पहचान भगवान महाविष्णु की एक बड़ी लेटी हुई मूर्ति से की जाती है। बूढ़ा नीलकंठ मंदिर का एकादशी मेला। हिंदू चंद्र कैलेंडर की एकादशी, हरिशयनी और हरिबोधनी एकादशी में हज़ारों लाखों श्रद्धालुओं की संख्या में उपस्थित होकर भगवान विष्णु के इस अद्भुत प्रतिमा के दर्शन करते हैं।
इस मंदिर में नेपाल के राज परिवार के लोग नहीं जा सकते हैं, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि अगर वो इस मंदिर में गए तो उनकी मौत हो जाएगी।